गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हम हमारी हिंदी ग्रामर के चैप्टर नंबर ट्वेल्व पर्यायवाची शब्द, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप सभी अपनी बुक्स ओपन कर लीजिए, पेज नंबर फोर्टी फोर। और अब हम पहले इसकी रीडिंग करेंगे, ये समझेंगे कि पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे, यानी कि परिभाषा। जो शब्द समान अर्थ देते हैं उन्हें पर्यायवाची या समान अर्थ वाले शब्द कहते हैं। जैसे किसी एक शब्द को हम और अन्य किन किन नामों से जान सकते हैं या जानते हैं, या और उसके कितने नाम हो सकते हैं, कितने नाम हैं, उसको हम पर्यायवाची कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये हमें एक पिक्चर दी हुई है जिसमें कमल का फूल बना हुआ है, जिसे हम कमल का फूल कहते हैं। तो कमल को हम और किस तो कमल को हम और किस किस नाम से जानते हैं? जैसे कि कमल को पंकज भी कहते हैं, नीरज भी कहते हैं, जलज, इसके अलावा राजीव, पुष्कर, अंबुज। तो यहाँ पे ये छह नाम दिए हुए हैं और ये जो छह नाम हैं ये किसके हैं? कमल के। यानी कि कमल को हम कमल के अलावा इन अन्य छह नामों से भी जानते हैं और इसी को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। हमारे पास इस इस चैप्टर में जो है वो क्वेश्चन आंसर्स या एक्सरसाइज नहीं है। हम सर, हम सिर्फ इसे समझेंगे और हमें पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं, वो हमें लर्न एंड राइट करने हैं। तो सभी अपनी बुक्स, नोटबुक्स ओपन करेंगे। हम नोटबुक्स में भी राइट करेंगे थोड़ा समझने के लिए, ताकि बाद में हमें आसानी रहे लर्न करने में। तो सभी अपनी नोटबुक ओपन करेंगे, चैप्टर नंबर मेंशन करेंगे, पाठ बारह, पर्यायवाची शब्द। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, परिभाषा लिखेंगे। तो लिखिए सभी, पर्यायवाची शब्द की परिभाषा। हमें इसकी परिभाषा बतानी है। परिभाषा देखेंगे। जो शब्द समान अर्थ देते हैं उन्हें पर्यायवाची या समान अर्थ वाले शब्द कहते हैं। तो ये हुई हमारी पर्यायवाची की परिभाषा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब पर्यायवाची शब्द लिखना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर्यायवाची शब्द हेडिंग डालेंगे। नंबर एक, सबसे पहले लिखेंगे नंबर एक पर लिखेंगे मित्र। मित्र का पर्यायवाची क्या है? बुक्स सभी अपनी ओपन रखेंगे और नोटबुक भी ओपन रखेंगे। रीड एंड राइट पहले पढ़ेंगे, उसके बाद नंबर एक पर है मित्र। मित्र का पर्यायवाची क्या होता है? मित्र का पर्यायवाची होता है दोस्त और सखा। जैसे कि हम प्रेयर बोलते हैं, तुम ही हो बंधु, सखा तुम ही हो, तो उसमें जो सखा शब्द का प्रयोग होता है उसका मतलब मित्र से ही होता है। और दोस्त तो आप जानते ही हैं, मित्र को दोस्त भी बोलते हैं। नंबर सेकंड, आदमी। आदमी को और क्या क्या बोलते हैं, यानी और अन्य किन नामों से जानते हैं? नर और मनुष्य। नर जिसका ऑपोजिट नारी भी होता है, जैसे आपको बताया था विलोम शब्द जो होता है नर का वो नारी होता है, और आदमी को और क्या कहते हैं? मनुष्य भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर तीन पर लिखेंगे आँख। आँख को बोलते हैं नेत्र और नयन। नंबर चार, फूल। फूल को अन्य और किन किन नामों से जाना जाता है? एक तो पुष्प और एक सुमन। नंबर पाँच, नंबर पाँच पर लिखेंगे पहाड़। पहाड़ के और क्या क्या नाम है? एक तो पर्वत, दूसरा गिरी। अच्छा, गिरी से एक चीज़ और बताती हूँ आप लोगों को। जैसे कि आप जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण को गिरिधर भी बोलते हैं। वो गिरिधर इसलिए बोलते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी फिंगर पे पर्वत उठाया था, तो गिरिधर पर्वत को धारण करने वाला, तो गिरी पर्वत का ही एक अन्य नाम है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। बाग, जिसको हम इंग्लिश में गार्डन भी बोलते हैं, बाग को हिंदी में और क्या क्या कहते हैं? एक तो उपवन और एक बगीचा। नंबर सात, नंबर सात पर लिखेंगे हवा। हवा को एक तो हम वायु कहते हैं और पवन भी कहते हैं। नंबर आठ, धरती। धरती को हम धरा बोलते हैं और पृथ्वी। नंबर नाइन, कमल। कमल का हम ऊपर लिख चुके हैं, देख चुके हैं, फिर भी लिख लीजिए।
कमल का है एक तो पंकज और जलज भी कहते हैं कमल को। नंबर दस, घर। घर को हम और किस किस नाम से जानते हैं? एक तो गृह, मात्राओं का सभी ध्यान रखेंगे। एक भवन। नंबर इलेवन, पानी। पानी को जल भी कहते हैं और नीर भी कहते हैं। नंबर ट्वेल्व, रात। रात को रजनी कहते हैं और रात्रि, जैसे कि गुड नाइट जब हम बोलते हैं तो गुड नाइट का जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है शुभ रात्रि। तो रात को हम और क्या भी कहते हैं? रात्रि। नंबर तेरह, बादल। बादल को मेघ और घटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर फोर्टीन पे लिखेंगे चाँद। चाँद को हम एक तो चंद्रमा के नाम से जानते हैं और राकेश। नंबर पंद्रह। नंबर पंद्रह पर है पेड़। पेड़ को एक तो वृक्ष कहते हैं और तरु। नंबर सोलह, नदी। नदी को हम सरिता कहते हैं और इसके अलावा सलीला। ये सभी हम वो ही पर्यायवाची लिख रहे हैं जो आपकी बुक में है। कहीं कुछ रह जाता है तो आप बुक में से भी देख सकते हैं। नंबर सत्रह पर लिखेंगे आकाश। आकाश को हम गगन बोलते हैं। इसके अलावा आसमान। नंबर एटीन, झंडा, फ्लैग। इसको हम एक तो ध्वज बोलते हैं, जैसे कि राष्ट्रीय ध्वज, और एक पताका। झंडा को ध्वज बोलते हैं और पताका। नाइनटीन, पिता। पिता को जनक कहते हैं, जन्म देने वाला, और तात।
नंबर ट्वेंटी, दिन। दिन को एक तो दिवस कहा जाता है और वार। नंबर ट्वेंटी वन, आग। आग को हम एक तो अग्नि कहते हैं और एक अनल। अनल अनल। कपड़ा। कपड़ा को हम एक तो चीर बोलते हैं और एक वसन। वसन। नंबर तेईस, ट्वेंटी थ्री, तालाब। तालाब को एक तो हम सरोवर बोलते हैं और जलाशय। नंबर ट्वेंटी फोर, धनुष। धनुष को हम और किन किन नामों से जानते हैं? एक तो कमान, क मान, कमान और धनु, जो कि राशि भी होती है एक, और इस पे उसी का साइन बना होता है धनुष का। Twenty five, number twenty five, पक्षी। पक्षी को हम खग बोलते हैं, इसके अलावा नभचर बोलते हैं। नभचर आकाश में विचरण करने वाला, आकाश में उड़ते हैं ना वो, आसमान में उड़ते हैं पक्षी। इंद्र, लास्ट ट्वेंटी सिक्स, इंद्र। इंद्र को हम बोलते हैं देवराज। उनको देवराज इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो देवताओं के राजा हैं, इसलिए उनको देवराज इंद्र भी कहा जाता है। और मेघराज, मेघ यानी बादल, उनको मेघराज भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पर्यायवाची जो हैं वो ख़त्म होते हैं, ट्वेंटी सिक्स हैं। आप इन, आप सब इनको अच्छे से लर्न एंड राइट करना। कहीं कुछ समझ नहीं आया तो आप बुक में भी देख सकते हैं, हमने वही लिखे हैं जो बुक में है, इसके अलावा कुछ नहीं लिखा। तो आप सभी जितने भी पर्यायवाची हैं ट्वेंटी सिक्स, इनको अच्छे से लर्न एंड राइट करना। हम मिलेंगे हमारी अगली हिंदी ऑनलाइन क्लास में, तब तक के लिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.